राज्य में लगातार ईडी और आईटी की कार्रवाई की जा रही है। congress और झामुमो का आरोप है कि ये कार्रवाई केंद्रीय एजेंसियां का दुरुपयोग भाजपा द्वारा किया कराया जा रहा है। एक छापामारी Pradeep yadav के यहाँ भी हुई है, उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर आईटी के छापा से आखिर क्यों डर है Pradeep yadav को।
देखिए, आईटी की छापे कैसे व्यक्तियों के यहाँ पड़ती है जिनकी आमदनी में कुछ ना कुछ प्रश्न चिन्ह लगा हो, जिनके यहाँ कोई ना कोई कारण हो। अकारण छापे पड़ना यह बताता है कि यह राजनीति से प्रेरित है। जब हमने ईडी के अफसरों से पूछा कि भाई इसके कारण क्या है, तो बोला आपके विरुद्ध में आपके राजनीतिक प्रतिद्वंदी ने यह लिख के दिया है कि जब डीमोनेटाइजेशन हुआ उसमें आपने कार्यकर्ताओं के खाते में करोड़ों रुपया बांटा है। हमने कहा भाई A B C D X Y Z किसी वर्कर का नाम तो बताए कि भाई किनके खाते में हमने दिया और किनका खाता गुम हुआ। ये उनके पास जवाब नहीं है आज की तारीख में। तो कहा कि भाई ये तो राजनीति से प्रेरित है। सच यही है कि ये पॉलिटिकल छापा है और पॉलिटिकल छापे गलत मंशा से होता है कि भाई किसी को डराना है, किसी को अपने मुट्ठी में करना है, किसी को अपने सिद्धांत से बैक करना है, इन कारणों से होता है। इतिहास गवाह है कि भारतीय जनता पार्टी जब से सत्ता में आई है, जिन लोगों ने उनके विरुद्ध आवाज़ उठाया, जिसने गर्दन सीधी की, जिसने सीना तान के जनता के पक्ष में, गरीबों के पक्ष में, किसान नौजवानों के पक्ष में बात करने की बात कही, ऐसे लोगों को गर्दन टेढ़ा करने का वो प्रयास करते हैं, सर झुकाने का प्रयास करते हैं। लेकिन Pradeep Yadav ऐसा शख्स है जो टूट सकता है, झुक नहीं सकता है, यही मैं कहना चाहता हूँ।
ए, ए, एक, ए, ए, एक चीज़ ये बताइए कि आखिर कौन सा ऐसा नेता है भाजपा का जो आपसे डर है?
देखिए, स्थानीय तौर पर जो हमारे प्रतिद्वंदी है तो स्पष्ट है कि यहाँ के जो स्थानीय सांसद है वो हमें मुख्य प्रतिद्वंदी समझते हैं। उनके ट्वीट, उनके बयान, उनके करतूत, उनकी एक्टिविटीज, क्रियाकलाप स्पष्ट है कि छापा कल पड़ेगा, एक दिन पहले वो ट्वीट कर देते हैं कि इनके घरों में छापा पड़ने वाला है। ये सारी बातें प्रदर्शित करती है कि यह छापा उनके द्वारा अपने ऊंचस्थ आका लोगों को कन्विंस करके कि भाई एक सीट आपका जा सकता है अगर हमने वहाँ कमज़ोर नहीं किया तो। और दूसरे कारण हमने आपको बताया कि यह सरकार को जो अस्थिर करने का जो कदम चला है, जो प्रयास चला है, उस प्रयास की एक कड़ी है। क्योंकि पिछले दिनों कुछ congress के विधायकों को भारतीय जनता पार्टी ने तोड़ने का प्रयास किया प्रलोभन दे करके, कुछ लोग चक्कर में भी आ गए थे, कुछ बातें सामने आई भी, लेकिन फिर मजबूती से congress एक साथ खड़ी रही। तो एक बार उन्हें लगता है कि भाई कुछ जो मजबूत स्तंभ है उन स्तंभ को कैसे हिलाया जाए, तो पैसे के प्रलोभन में तो नहीं हिलेगा, हमारे कहने पर तो नहीं हिलेगा, तो भाई उन्हें ईडी से डराया जाए, उन्हें आईटी से डराया जाए, उन्हें सीबीआई से डराया जाए, और ये उसके कारण में से।
ये ये एक बात कहा जा सकता है कि क्या congress में भी दरार है कि आखिर जो congress के नेता भाजपा की ओर दौड़ रहे हैं?
नहीं, congress में दरार नहीं है, उनके प्रयास है दरार करने के। अब कोई स्वस्थ व्यक्ति है, ब्लेड तो चलाया जा सकता है, धार तो लगाया जा सकता है, लेकिन वो धार इतना गहरा होने congress नहीं दे रहा, आंतरिक रूप से इतनी मजबूत है जो कि शरीर को दो टुकड़ों में बांट सके।
एक आखिरी सवाल ये बता दीजिए कि लगातार जो ईडी का कार्रवाई हो रही है या आईटी के हो, क्या लगता है कि जिस तरह का आरोप राज्य के मुखिया पर लगे हैं उसके लेकर तो कहीं आप पर कार्रवाई नहीं की जाए?
देखिए, मुखिया पर जो आरोप लगे हैं बिल्कुल निराधार है। उन्हें लगता है कि मुख्यमंत्री जो शीर्षस्थ नेता है इनके, उनको डरा दे तो इनके जो खेमा है उसमें तितर बितर हो जाएगा खेमा, और उसमें से भी कुछ लोगों को, जो लोग उनके साथ मजबूती से खड़े हैं, ऐसे लोगों को भी कमज़ोर किया जाए। ये तमाम कारण है इस छापे के पीछे।
क्या लगता है ये सारा कार्रवाई 2024 के आने के आने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर भी नहीं?
बिल्कुल, भारतीय जनता पार्टी अभी भयभीत है कि 2024 में हम वापस नहीं आ सकते, जिस कारण से जगह जगह पूरे देश में कुछ चुनिंदे लोगों को उन्होंने टारगेट किया है। कहीं बिहार में तेजस्वी जी को आपने देखा होगा कि वहाँ भी, उत्तर प्रदेश में भी उनके वही कारनामे हैं, जगह जगह देखिए, और झारखंड में भी वही कारनामे हैं। सब जगह इसी तरह के प्रयास है और उसी प्रयास का हिस्सा यह झारखंड भी बना है।
क्या Pradeep Yadav 2024 के लिए तैयार है?
देखिए, Pradeep Yadav पार्टी के लिए तैयार है, congress को जिताने के लिए तैयार है। हम मजबूती से congress को जिताने का प्रयास करेंगे और congress ने मुझे लड़ने की जिम्मेवारी दी तो Pradeep Yadav किला फतह करके दिखाएगा, गारंटी के साथ कह सकता।
तो ये थे विधायक Pradeep Yadav. उन्होंने कहा है कि 2024 के लिए हम तैयार हैं, चाहे ईडी की कार्रवाई पड़े चाहे आईटी की कार्रवाई पड़े।